आपकी स्क्रीन के सामने आपको एक फोटो दिख रही होगी और अब देखिए इन्हें दोबारा मुख्यमंत्री बना दिया गया उत्तर प्रदेश का। पहली बार जब मुख्यमंत्री बनाया गया था काफी विवाद उठ रहा था। आपने देखा होगा कि लोगों के द्वारा कहा जा रहा था कि इन्हें इन्होंने कोई मेहनत नहीं की हुई है, इन्हें तो आप सोचिए कि बैक साइड से लाकर मुख्यमंत्री की गद्दी पर बैठा दिया दिया गया और असल में इसका हकदार कोई है तो वो केशव प्रसाद मौर्य को बताया जाता था। लेकिन आप देखिए कि 2022 के विधानसभा चुनाव में yogi adityanath की परीक्षा थी एक तरह से आप देखिए, और उस परीक्षा में आपने देखा होगा कि yogi adityanath काफी अच्छी तरीके से पास हो गए और 10 मार्च को आपने देखा है कि उनकी परीक्षा का रिजल्ट आ चुका था। इसमें उन्होंने भी आप देखिए कि उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव लड़ा था। केशव प्रसाद मौर्य ने भी अपना चुनाव लड़ा था, लेकिन आप सभी जानते हैं कि केशव प्रसाद मौर्य केशव प्रसाद मौर्य अपना चुनाव हार जाते हैं। yogi adityanath चुनाव जीतते हैं और 1 लाख के लगभग वोटों से अपने प्रतिद्वंदी को हरा देते हैं। और मुझे लगता है कि अब yogi adityanath के रास्ते में कोई रुकावट नहीं है, क्योंकि आप देखिए कि एक तरह से जो केशव प्रसाद मौर्य थे वो हट चुके हैं। अब तो मुझे लगता है कि उन्होंने भी अपना मुख्यमंत्री बनने का जो सपना देखे हुए होंगे उसे भी हटा दिया होगा। तो आज हम लोग yogi adityanath के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। कई लोग इन्हें बुलडोजर बाबा भी कहते हैं। और आप देखिए कि देखिए एक बात हमेशा याद रखिए, कानून व्यवस्था में तो सुधार सभी जानते हैं कि हुआ है उत्तर प्रदेश में, और सबसे बड़ा मुझे लगता है कि इनके चुनाव जीतने का कारण भी यही रहा है। वरना आप सोचिए कि विपक्ष के पास इतने सारे मुद्दे होने के बाद भी अगर उत्तर प्रदेश का चुनाव उनके द्वारा नहीं निकाला गया तो मुझे लगता है विपक्ष में कुछ तो कमी है। और एक बात और समझ में आती है, विपक्ष कोई भी हो, किसी का नाम, किसी का भी, किसी का भी उदाहरण लीजिए आप, वो एक हाफ टाइम की राजनीति करते हैं। लेकिन बीजेपी में आपने देखा है कि एक चुनाव खत्म नहीं होता है, लेकिन वो दूसरी चुनाव में की तैयारी में लग जाते हैं। आप देखिए जिस दिन आपका उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव खत्म हुए थे और रिजल्ट आए थे, उसके दूसरे दिन आपने देखा होगा कि प्रधानमंत्री मोदी साहब गुजरात के चुनाव में रैली करने लग गए थे, वहां की चुनाव की तैयारी करने लग गए थे। तो मुझे लगता है कि अगर आप सोचिए कि बारह ही महीने की अगर राजनीतिक करता है को, कोई भी, तो वो काफी सफलता पाएगा।
और आपकी स्क्रीन पर yogi adityanath दिख ही रहे हैं। और आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश राजनीति की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। देखिए उत्तर प्रदेश आप लोग देख रहे हैं, इसकी राजधानी लखनऊ है। और ऐसा भी माना जाता है कि दिल्ली की जो सत्ता है इसकी, इसका रास्ता लखनऊ से होकर जाता है। ऐसा इसलिए मानते हैं कि आप देखिए कि विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। और आप सोचिए कि सभी राज्यों की अगर तुलना करें तो सभी में आप देखिए कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा हर, चाहे विधानसभा हो, विधान परिषद हो, लोकसभा हो, राज्यसभा, सब में ज़्यादा सीटें हैं। और अभी तक के प्रधानमंत्रियों को देखें तो अधिकतर प्रधानमंत्री आपके उत्तर प्रदेश से ही निकल के आए हुए हैं। और आप देखिए कि क्या देखिए आगे चल के आपके yogi adityanath भी प्रधानमंत्री के दावेदार अच्छे माने जा रहे हैं, इसमें कोई दोहरा नहीं होनी चाहिए। और आप देखिए कि प्रधानमंत्री अभी वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी साहब को, ये भी तो लोकसभा संसदीय क्षेत्र से चुनकर आते हैं बनारस से, तो ये भी याद रखिएगा। अगर हम लोग इनके पूरे नाम की बात करें yogi adityanath की, तो अजय सिंह बिष्ट इनका पूरा नाम है और अन्य नाम महंत yogi adityanath या इनका निकनेम योगी भी है। इनका जन्म होता है 5 जून 1972 को पंचूर जिला पुरी गढ़वाल उत्तराखंड भारत में इनका जन्म होता है। और याद रखिए इनके जन्म के समय उत्तराखंड उत्तर प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था। पिता की बात करें तो आनंद सिंह बिष्ट ये वन क्षेत्रपाल थे इनके पिता, और सावित्री देवी गृहिणी थी, हाउस वाइफ थी। ये जाति की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि हिंदू है, नाथ संप्रदाय से आते हैं, जाति इनकी ठाकुर है और गोरख गृहनगर गोरखपुर उत्तर प्रदेश माना जाता है। स्कूल की बात करें तो पुरी प्राइमरी स्कूल उत्तराखंड से अपनी शुरुआती शिक्षा लेते हैं और गढ़वाल यूनिवर्सिटी श्रीनगर उत्तराखंड से आगे की शिक्षा लेते हैं और गणित में स्नातक किए हुए हैं। आध्यात्मिक गुरु की बात करें तो महंत अवैधनाथ महाराज इनके आध्यात्मिक गुरु हैं। और पैसा की बात करें तो व्यवसाय तो भारतीय राजनीतिज्ञ हैं, धार्मिक मिशनरी चलाते हैं। राजनीतिक दल की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी के हैं, बीजेपी से जुड़े हुए हैं। इनके अभी तक हम लोग राजनीतिक सफर की बात करें तो उन्नीस सौ छियानवे में वह महंत अयोध्यानाथ, अयोध्यानाथ के चुनाव अभियान के प्रबंधक प्रभावी, प्रभारी बने। फिर उन्नीस सौ अंठानवे में 26 वर्ष की आयु में वह 12वीं लोकसभा के सबसे युवा सांसद बने गोरखपुर से। और आप देखिए गोरखपुर पीठ की ये सीट मानी जाती है। फिर उन्नीस सौ अंठानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे तक सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत खाद्य आपूर्ति व नागरिक आपूर्ति की उप समिति बी में कार्य करते रहे। इसके साथ उन्होंने शर्करा और खाद्य तेल विभाग में भी कार्य किया। वह गृह मंत्रालय की सलाहकार समिति के भी सदस्य रहे। उन्नीस सौ निन्यानवे में तेरहवीं लोकसभा दूसरे कार्यकाल के लिए गोरखपुर क्षेत्र से पुनः वो चुने जाते हैं। और आपको बता दूं कि लोकसभा सदस्य बनने के लिए आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए और अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी होगी तो आप लोग चुनाव में वोट डालने जाते होंगे। तो 18 साल के जो मतदाता होते हैं वही आपका चुनाव करते हैं लोकसभा सदस्य का।
2004 में आप देखेंगे कि चौदहवीं लोकसभा तीसरे कार्यकाल के लिए गोरखपुर क्षेत्र से फिर से चुने जाते हैं, जहां उन्होंने सरकारी आश्वासन समिति के सदस्य के रूप में काम करते हैं। इसके साथ ही विदेश मामलों की समिति में भी सदस्य के रूप में काम करने लगते हैं। 2009 में आप देखिए पंद्रहवीं लोकसभा इनका चौथा कार्यकाल गोरख क्षेत्र, गोरखपुर क्षेत्र से पुनः चुने जाते हैं और जहां उन्होंने परिवहन, पर्यटन और संबंध संस्कृति संबंधी समितियों में काम किया। 2014 में गोरखपुर निर्वाचन क्षेत्र से सोलहवीं लोकसभा पांचवीं कार्यकाल में फिर से निर्वाचित हुए जी। और फिर आप देखेंगे सत 2017 में 19 मार्च 2017 को उत्तर प्रदेश के 21वें मुख्यमंत्री बनाए गए थे और आपने देखा होगा कि उस समय बीजेपी को अच्छा खासा बहुमत मिला था। 2022 में yogi adityanath ने अपना पहला विधानसभा चुनाव लड़ा और उन्होंने उत्तर प्रदेश के गोरखपुर शहरी क्षेत्र से एक लाख से अधिक मतों से जीत दर्ज की और 25 मार्च 2022 को उत्तर प्रदेश के फिर से मुख्यमंत्री बन चुके हैं। तो अभी तक की राजनीतिक सफर इनका इतना ही है। आगे क्या होता है ये तो आप लोग सोशल मीडिया, मीडिया, टेलीविजन, समाचार पत्र इससे मालूम करते रहेंगे, ठीक है। इनसे कुछ विवाद भी जुड़े रहे हैं और आप देखिए कोई भी नेता होता है तो उससे विवाद जुड़ना स्वाभाविक सी बात हो जाती है। योगी अन्य धार्मिक लोगों के धर्मांतरण कराने के लिए विवादों में रहे हैं। 2005 में adityanath ने कथित रूप से एक शुद्धि अभियान का नेतृत्व किया जिसमें ईसाइयों को हिंदू धर्म के रूपांतरण में शामिल किया था। एक ऐसे उदाहरण में उत्तर प्रदेश के एटा शहर में 1800 ईसाई कथित रूप से हिंदू धर्म में परिवर्तित हो गए थे। जनवरी 2007 में गोरखपुर में मुहर्रम के दौरान एक हिंदू समूह और मुसलमानों के बीच विवाद होने से राजकुमार अग्राही नामक व्यक्ति के घायल होने पर आसपास अस्पताल में भर्ती कराए, जिसके बाद उन्हें उत्तेजक भाषणों के लिए गिरफ्तार किया गया था, जिसकी वजह से गोरखपुर में दंगे भी भड़के थे yogi adityanath की, ठीक है। yogi adityanath को गिरफ्तार किया गया और आप सभी जानते हैं जब उनके चाहने वालों को पता चलता है तो इस तरह के फिर हंगामा करते हैं, कोई भी चाहने वाले हों किसी के भी। 2015 में योगी विवादों में आ गए जब उन्होंने यह टिप्पणी की जो व्यक्ति व्यक्ति योग के कारण सूर्य नमस्कार का विरोध करते हैं वह भारत छोड़ सकते हैं। उन्होंने कहा जो सूर्य लोग सूर्य नमस्कार के रूप में सूर्य भगवान में सांप्रदायिकता देखते हैं उनके लिए मेरा अनुरोध है कि वह अपने जीवन को त्याग दें। इस समय भी काफी चर्चा में रहे। मीडिया में असहिष्णुता के संबंध में yogi adityanath ने शाहरुख खान पर विवाद इस पर टिप्पणी से विवादों में रहे, जिसमें उन्होंने शाहरुख खान की तुलना पाकिस्तानी आतंकवादी हाफिज सईद से की थी और उन्होंने कहा शाहरुख खान को यह याद रखना चाहिए कि भारत की बहुसंख्यक बहुसंख्यक आबादी ने उन्हें स्टार बनाया है और यदि सब लोग उनकी फिल्मों को का बहिष्कार करेंगे तो उन्हें सड़कों पर घूमना पड़ेगा। यह दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि शाहरुख हाफिज सईद की बाड़ी बोल रहे हैं। तो ये भी विवाद जुड़ा रहा है। और आप देखिए कि yogi adityanath काफ़ी अच्छे सीएम आने जा रहे हैं। और आप देखिए कि उत्तर प्रदेश में दोबारा इस तरह का कोई का अपना पूरा पूरा कार्यकाल करके दोबारा मुख्यमंत्री बने हैं, समझ रहे हैं। वरना आप सोचिए कि 2007 में आप मायावती चुनाव लड़ती हैं, लेकिन आप देखिए 2012 में चुनाव हार जाती हैं, अखिलेश यादव मुख्यमंत्री बनते हैं। फिर 2017 में अखिलेश यादव चुनाव हार जाते हैं, उनकी पार्टी, और बीजेपी आती है। लेकिन आप देखिए दोबारा बीजेपी दोहरा रही है अपना शासन, तो ये भी अच्छी बात है। और बहुमत भी अच्छा मिला हुआ है और yogi adityanath की परीक्षा भी होगी। आप लोग भी बताइए किसी के बारे में अगर बात करनी हो, कोई व्यक्ति हो, तो उसके बारे में भी हम लोग बात करते रहेंगे। और नेताओं को अपना काम करते रहना चाहिए, अब रोजगार के लिए भी काम करते रहें, यही विनती है बस आपके मुख्यमंत्री साहब से कि बच्चों का भी कुछ ख्याल रखा जाए। अब।